जब से ये कोरोना काल स्टार्ट हुआ है, बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है। वो पढ़ ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि घर पर से पापा काम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, मम्मियाँ किचन में मिक्सी चला रही है, छोटे छोटे बच्चे शोर कर रहे हैं, तो बेचारे बच्चों को इस दौरान बहुत सफ़र करना पड़ रहा है। वो पढ़ ही नहीं पा रहे क्योंकि वो अपनी पढ़ाई पे concentrate ही नहीं कर पा रहे। आपके साथ भी ऐसा होता होगा, राइट? अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल है। नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम है श्वेता और एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम अपने स्टडी पे concentrate कर सकते हैं, वो भी इस टाइम जब घर पर सब है और हर तरफ से बस शोर ही शोर है, और इस डिस्ट्रैक्शन में किस तरह हम अपनी स्टडी को कॉन्सेंट्रेटली कर सकते हैं। बहुत सारे एग्जाम्स अभी आने वाले हैं, आपको पता ही है, बट क्योंकि घर पर सब है, पापा का घर पे वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, बच्चे छोटे-छोटे हैं जो घर पर है, बहुत शोर कर रहे हैं, तो हम अपनी स्टडी पे concentrate नहीं कर पा रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि आपको पकड़ लेना है एक घर का कोना। जी हाँ, कोना पकड़ना मतलब घर का एक ऐसा कोना पकड़ लो जहाँ पर आप अपनी स्टडी कर सको, वहाँ पर आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। आप अपने पेरेंट्स को बोल दो कि ये मेरी स्टडी कॉर्नर है, यहाँ कोई नहीं आएगा, कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं करेगा। प्रॉपर अपने टाइम पे वहाँ जाइए और बैठ के पढ़िए। दूसरी चीज़, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि जब आप पढ़ने बैठ रहे हो तो अपना स्टडी का सारा मटेरियल लेकर बैठिए। और मैं तो आपको कहूँगी कि सब कुछ आप वहीं रखिए ताकि आपको बार-बार उठकर जाना ना पड़े, क्योंकि जब आप कुछ चीज़ भूल जाओगे, अगर आपने पेन नहीं लेके बैठे हो या कोई बुक नहीं लेके बैठे हो, तो आप बार-बार उठोगे, उठ कर जाओगे, और जितनी बार आप उठोगे उतनी बार आपका कंसंट्रेशन ख़राब होगा और आप डिस्ट्रैक्ट होगे। इसलिए हमेशा मेक श्योर की कि जब आप स्टडी कॉर्नर में बैठो स्टडी करने, तो अपना सारा स्टडी मटेरियल वहीं पर रखो। इनफैक्ट हमेशा के लिए वहीं पर रखो और उसको एक फिक्स स्टडी कॉर्नर बना दो और अपने पेरेंट्स को बता दो कि जब मैं पढ़ रहा हूँ तो उस स्टडी कॉर्नर में कोई नहीं आएगा, कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। ये स्ट्रिक्टली अपने घर पे सबको बोल दो कि जिस टाइम मैं स्टडी कर रहा हूँ उस टाइम मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, और फिर आप देखना आप कितनी concentrate करके आप अपनी स्टडी कर सकते। दूसरी चीज़, अब जब हम स्टडी करने बैठे हैं तो हमारा डिस्ट्रैक्शन होना नॉर्मल है, होता है, सबके साथ होता है। सीधे बैठ के तो कोई पढ़ ही नहीं पाता है। अगर बाहर से कोई शोर आ रहा है तो हमारा ये होता है कि हमें जानना है ये क्या हो रहा है, वहाँ क्या हो रहा है। तो सबसे बेस्ट अपने कान में हेडफोन लगा दो। हेडफोन लगाने से हमें कोई बाहर की आवाज़ें नहीं आएगी और हम सिर्फ अपनी स्टडी पे concentrate करेंगे। तो जब आप स्टडी करने बैठे हो तो एक हेडफोन कान में लगा लो ताकि बाहर कितनी भी चह-चह हो रही हो, कितनी आवाज़ आ रही हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, हमें कुछ नहीं सुनाई दे रहा, हम सिर्फ और सिर्फ अपनी स्टडी पे concentrate कर रहे हैं। तीसरी चीज़, अपना एक फिक्स टाइम टेबल बनाओ, यानी कि अपना स्टडी टाइम टेबल। देखो, online classes तो चल ही रही है और हम सबको पता है कि ऑनलाइन क्लास में बच्चों को कुछ समझ नहीं आता, ये फैक्ट है। बट हमें खुद पे concentrate करना है, हमें खुद की स्टडी इम्प्रूव करनी है, तो हमें एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाना होगा और उसे फॉलो करना होगा।
आप अपना टाइम टेबल बनाओ कि इस टाइम मेरी ऑनलाइन क्लास हो रही है और इसके बाद इतना टाइम मैं थोड़ा फ्री रहूँगा, रेस्ट करूँगा, एंड then इसके बाद वन या टू आवर जितना भी आपको कंफर्टेबल लगता है उतना आवर बैठ के मैं पढ़ूँगा। उस टाइम मुझे कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं चाहिए, मैं खुद भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होने की कोशिश करूँगा। ऊपर आपको वर्क करना है। अगर आप सोच लोगे कि इस टाइम मुझे पढ़ना है तो पढ़ना ही है, मतलब दिन का तीन चार घंटा मुझे अगर पढ़ना है तो पढ़ना ही है, इस टाइम मैं बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट नहीं होऊँगा, तो आप अपनी स्टडी पे बहुत अच्छे से concentrate कर पाओगे और डेफिनेटली आप अच्छे से पढ़ पाओगे। अगर आपको कंसंट्रेशन चाहिए ना तो स्टार्ट मेकिंग नोट्स। जी हाँ, नोट बहुत ही बेनिफिट होता है अगर आप बनाओ और उसको प्रॉपरली फॉलो करो। online classes तो चल ही रही है जैसे कि आपको पता है, तो online classes में मैम जितना बोल रही है, मैम ऑब्वियस सी बात है थ्योरी लिखवा नहीं रही है जितना ज़्यादा आपको एक्सप्लेन कर रही है। तो जब एक्सप्लेन कर रही है तो आप ऐसे बस बैठ के सुनोगे, सुन सुन के तो बोर हो जाएंगे। इससे बेटर है जो मैम बोल रही है उसको आप हाईलाइट करो और नोट्स बनाना स्टार्ट करो। वो नोट्स आपको आगे रिवीजन करने के लिए भी बहुत यूज़फुल होंगे। और जो मैम बोल रही है वो कितने लोगों के माइंड से ऊपर से चला जाता है, जैसे सबके साथ होता है, तो वो डिस्ट्रैक्शन ना हो इसलिए आप नोट्स बनाओ, वो भी आपकी स्टडी को concentrate करने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्यूरियस नहीं होना। That means बहुत से बच्चों को जब पढ़ने बैठते हैं तो तब ये चीज़ जानने में ज़्यादा इंटरेस्ट आता है कि वहाँ क्या हो रहा है, वहाँ से आवाज़ आ रही है, that means वहाँ कुछ हो रहा है, यहाँ मम्मी ने कुछ बोला है, यहाँ क्या हो रहा है ये जानना है। तो जब आप पढ़ने बैठते हो ना, ये हर किसी के साथ होता है, हमें ना बाहर की ज़्यादा आवाज़ें सुनाई देती है रादर देन हमारी पढ़ाई करने के। तो हम पढ़ाई से ज़्यादा बाहर की चीज़ों को डिस-, अ, सुनने में इंटरेस्ट लेते हैं, तो वो तो डिस्ट्रैक्शन हंड्रेड परसेंट होगी। तो हमें जब पढ़ने बैठना है तो हमें ये मेक श्योर करना है कि हमें ये सारी चीज़ों को अपने माइंड में नहीं लाना है, हमें ये सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देना है, क्योंकि अगर हमने ये सब चीज़ों पे ध्यान दिया तो डेफिनेटली डिस्ट्रैक्शन होगा और हम अपनी स्टडी पे concentrate नहीं कर पाएंगे। तो, तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि आप क्यूरियस कैट ना बनिए और स्टडी करते वक्त सिर्फ और सिर्फ अपनी स्टडी पे concentrate कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिमाइंडर के लिए आप एक टाइम टेबल बना सकते हो और उसको हर जगह पे लगा सकते हैं, अपने किचन में, अपने फ्रिज के पास, अपने डोर पे, अपने स्टडी कॉर्नर के पास, ताकि आपको रिमाइंड हो कि अब मुझे इस टाइम के अकॉर्डिंग चलना है और इस टाइम मुझे बैठ के अपने स्टडी कॉर्नर में स्टडी करनी है। दिन में चार घंटा आप concentrate करके अपनी स्टडी करें तो डेफिनेटली आप बहुत ही अच्छे से पढ़ पाएंगे। मतलब उस टाइम चाहे दुनिया उथल पुथल क्यों ना हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपको इससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ वो टाइम अपनी स्टडी को देना है।
अगर आपने अपने अंदर वो स्ट्रॉन्गनेस लाई कि नहीं मुझे पढ़ना है तो पढ़ना है, क्योंकि अगर अपने अंदर विल नहीं होगी ना तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। हमें खुद कोशिश करनी है कि हमें concentrate करना है, that means करना है। तो ये जो टिप्स मैंने आपके साथ share की है ना, ये टिप्स तभी ही अप्लाई कर सकते हो, तभी ही आप पे इम्प्लीमेंट होगी जब आप खुद अपने अंदर से स्ट्रांग बनोगे और सोचोगे कि नहीं मुझे concentrate करना है और मुझे अपने एग्ज़ाम को क्लियर करना है, तो मुझे पढ़ना है। यानी कि मेरा ये प्रॉपर टाइम जो मैंने स्टडी के लिए दिया है, तो उस टाइम मुझे कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा, चाहे कितनी भी शोर हो रही हो, चाहे कुछ भी हो रही हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मेरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ मेरी पढ़ाई पे होगा। क्या आप जानते हैं कि बराक ओबामा उनने बोला था कि जो भी मैंने अचीव किया है, यानी कि आज मैं जिस भी मुकाम पर हूँ, जो भी अचीवमेंट है वो रात की स्ट्रगल से ही है। यानी कि उनने रात भर मेहनत कर कर, रात को पढ़कर उनने ये सब कुछ अचीव किया है। बट इसका ये मतलब नहीं है कि आप भी रात को पढ़ें। आपको मैंने एक पहले वीडियो में भी ये बताया था कि जो टाइम आपको सूट करता है, जिस टाइम पे आप कंफर्टेबल हो, आप उस टाइम पर बैठ के पढ़ो और तभी ही आप concentrate कर पाओगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, सारी चीज़ें, सारी टिप तभी ही आपके लिए यूज़फुल हो सकती है जब आप एक कंफर्टेबल टाइम पर पढ़ो। मतलब अगर आपको रात को कंफर्टेबल लगता है तो आप रात को पढ़ो, जब आप concentrate कर सकते हो, आपको लगता है कि इस टाइम मुझे कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा, इस टाइम मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी स्टडी पे concentrate कर सकता हूँ। बट अगर सुबह लगता है तो सुबह करिए, जिसमें जो टाइम आपको कंफर्टेबल होता है आप वो टाइम पे पढ़िए, तभी ही आप अपनी स्टडी पे concentrate कर पाओगे। इसके बाद एक टारगेट रखिए, मतलब दिन में अगर मुझे दो घंटा तीन घंटा पढ़ना है तो दिन में दो तीन घंटा मुझे पढ़ना ही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सब कुछ अगर आपने फॉलो किया ना तो डेफिनेटली आप अपनी स्टडी पे concentrate कर पाओगे। बस ये सारे टिप्स इनफ है। अगर इनमें से कुछ भी टिप्स, यानी कि थोड़े बहुत भी टिप्स आपने अपने ऊपर फॉलो किए ना, तो आप चलेगी नहीं आपकी स्टडी, दौड़ेगी। सिर्फ एक महीना, एक महीना आप ट्राई करके देखिए, अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता ना तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको रिजल्ट मिलता भी है अच्छा तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और मुझे बताइए। तो जिन लोगों को डिस्ट्रैक्शन से प्रॉब्लम है, स्टडी पे concentrate नहीं होता, तो होपफुली इस वीडियो को देखने के बाद और इन टिप्स को फॉलो करने के बाद वो उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। चलिए, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सके उतना share कीजिए ताकि औरों को भी इससे हेल्प मिल सके, और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you, thanks for watching.